हेलो एवरिवन वेलकम टो माई यूटिप चानल इगनो स्टुडेंट जोन आज की इस वीडियो में मैं आपको इगनो के नए नोटिफिकेशन के बारे में बताने चाह रही हूं तो वीडियो को बिने स्किप किये पूरे अंट तक देखे ताकि आपको पूरी इंफॉर्मेश मिल सके चलिए स्टाइट करते हैं तो सबसे पहले आप एगनो के एफिशल वेबसाइट पर आएंगे एगनो.ac.in तो इस पेज ओपन होगा यह वाला तो वहां पर आपको नीचे न्यूज एन अनॉसमेंट में सबसे पहला है ओनलाइन समिशन ऑप एग्जामनेशन फॉर्म पर जून 2020 एग्जाम का जो मतलब जून में जो एग्जाम होने वाला था उसका जो एग्जाम फॉर्म का जो लास्ट थीर था उसको एक्स्टेंट कर दिया गया है विदाव लेट फीट इस लिंक को हम उपन करेंगे तो जो जो स्टुडेंट जून 2020 में अपने एग्जाम देने वाले हैं जिन्होंने अपने फॉर्म नहीं भारा अभी तक उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है यह 19 अप्रेल 2020 का न्यूज है जैसा कि आप देख सकते हैं आज का न्यूज है तो मैं डिटेल्स प को बता दें कि जो जो अभी तक एक्जाम फर्म नहीं भर रहे थे उनके लिए एक बहुत अच्छी न्यूज है जोंकि उनके पास फिर टाइम नहीं होता एक्जाम फर्म समिट करने के लिए अब जैसे कि डेट एक्टेंट कर दिया गया है तो उनके पास अराम से वो बाद म समिट कर सकते हैं तो जिससे कि देख रहे हैं मेरे पास यह अल्रेडी डाउनलोड इट सा तो मैं इसे डिरेक्ट ओपन कर लेती हूं तो यह पेज इस तरह से स्कैन फर्म में किया हुए है मैं आपको इसके न्यूस पढ़के पताती हूं तो दे लास्ट देट अपक्टिंग सब्सक्राइब करने का उनलाइन वह 30 अपरेल से बढ़ा करके 15 में कर दिया गया है जैसा कि आप लोग जानते है कि कोरोना के कारण एक precautionary measures लिया गया है regional centers, learner support system यह सब को बंद रखने के लिए 3 माई तक का तो इसलिए यह जो online exam form fill up करने का date है उसको भी बढ़ा दिया गया है पर tension वाली बात नहीं है इसमें आपको late fee नहीं देना पड़ेगा without late fee जैसे आप 30 अपरेल तक form submit करते हैं वैसे ही आप 15 माई तक submit कर सकते हैं जो आपका प्राइस लगता है वहीं लगेगा आपको कोई late fee देने का जरुवत नहीं है तो जितने भी रीजनल डेरेक्टर से उनको यह बोल दिया गया है request कर दिया गया कि वह अपने रीजनल सेंटर में यह notice लगा दे और रीजनल डेरेक्टर को यह भी बोल दिया गया है कि उसके अंतरगत जितने भी study centers आते हैं उन तक भी information पहुचाया जा सके ताकि study centers वाले अपने students को यह information प्रोवाइड कर सके और जो head computer division है उनको request किया गया है कि वह information को एगनू के website पे upload कर दे और जो director है international division के उनको request किया गया है कि वह अपने international learners को यह information प्रोवाइड कर सके ताकि कोई भी tension ना ले तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि date extend कर दिया गया है without late fee तो आप easily तीन तारिक के बाद अपने form फिल अप करके submit कर सकते हैं अगर यह information useful लगे तो इसे like कीजिए अपने friends के साथ share कीजिए ताकि उन्हें भी यह information